हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आप सभी के प्यारे यूट्यूब चैनल EXAMTAKWARRIORS पर। दोस्तों आप सभी को पता है दोस्तों कि मैं आप सभी के लिए नई नई वैकेंसी के बारे में अपडेट दोस्तों करते रहता हूँ। दोस्तों आज बात करने वाले हैं जॉब्स यहाँ पे जीविका के बारे में। बिहार में एक वैकेंसी आई हुई है जिसको बोला था जीविका, BRLPS। क्या बोलते हैं दोस्तों? BRLPS, जिसका कि फुल फॉर्म होता है Bihar rural livelihood promotion society, state rural livelihood mission SRLM Bihar. दोस्तों हम आज हम इस जॉब की बात करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। वीडियो पर पहली बार अगर आप हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि यह आपका परम कर्तव्य है दोस्तों। क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो इस तरह की वीडियोज जो ही कोई जॉब्स आती है ना, मैं तुरंत लेकर आप सभी के सामने हाजिर हो जाता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपका कर्तव्य क्या है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। आगे आते हैं, ध्यान से चीज़ों को हम देखते हैं दोस्तों। यहाँ पे ध्यान से देखिए, सबसे पहले तो अगर आपको इस वैकेंसी के बारे में कोई भी डाउट है, ठीक है ना, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस नंबर पर आप कॉल करके या इनको मेल करके पूछ सकते हैं। कोई भी अगर इस वैकेंसी के बारे में डाउट है, मंडे टू फ्राइडे समय यहाँ दे रखा है दोस्तों दस ए एम से डेढ़ और ढाई से छः, तो आप इस नंबर पर कॉल करके कभी भी पूछ सकते हैं। ये तो हो गया आपके डाउट का। आगे आते हैं, इसमें प्रमोशन कैसे होगा, steps involve in selection process. पहले जॉब पब्लिश हुई, ठीक है दोस्तों, उसके बाद जो है दोस्तों क्या किया गया, एप्लीकेशन जो आपका एक्सेप्ट किया जाएगा, फिर application screen and provisional short listed किया जाएगा, उसका फाइनल, फाइनल लिस्ट बनेगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कंप्लीटेड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ देख सकते हैं टोटल टेन स्टेप में है, ठीक है दोस्तों। कितने स्टेप में है, टोटल टेन स्टेप में है। आप पूरे अच्छे तरीके से इसको पढ़ लीजिए, ठीक है ना। आगे आते हैं, ये सब चीज़ें हैं दोस्तों। और यहाँ पे बात करेंगे, इसका जो लास्ट डेट है दोस्तों वो है तीस सितंबर 2020 का। कब है दोस्तों? तीस सितंबर 2020 तक। और इसमें जो वैकेंसी है वो है सेवेंटी सेवन। और दोस्तों यहाँ पे पोस्ट किसकी किसका है, डीईओ का है, office assistant and other manager post, ठीक है ना। और अगर आपको इसके बारे में पूरी फुल जानकारी चाहिए तो आप इसके वेबसाइट पर जा सकते हैं और पीडीएफ आपको टेलीग्राम में ग्रुप में मिल जाएगा। तो पीडीएफ के लिए आप प्लीज़ टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर लीजिएगा, हो सकता है तो मैं वहाँ भी टेलीग्राम वहाँ पर भी मैं इसका पीडीएफ दे दूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट में, यहाँ पे जो है ये जो निकला था वो दस नौ दो हज़ार बीस को। कब दोस्तों? दस नौ दो हज़ार बीस को ये जॉब जो है पब्लिश हुई थी। कब दोस्तों? दस नौ दो हज़ार बीस को। अगले स्लाइड पर अगर हम आते हैं दोस्तों, नेक्स्ट स्लाइड देखिए जॉब टाइप किस तरीके का है। और यहाँ पे आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी हो ना, ऑल ओवर इंडिया आप फॉर्म को क्या कर सकते हैं दोस्तों, फिलअप कर सकते हैं, ठीक है ना। हम बात करेंगे ऑर्गेनाइजेशन नाम नेम जो है Bihar rural livelihood promotion society अर्थात BRLPS। जॉब टाइप क्या है दोस्तों, स्टेट गवर्नमेंट, यानी कि आपको बिहार में ही जॉब करना है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा अगले स्लाइड में आते हैं।
Total vacancy 77, job location Bihar. और यहाँ पे आपके ये सब हैं जो आपको जो है अकाउंटेंट का है, ऑफिस असिस्टेंट का, डाटा एंट्री का, ऑपरेटर का, पीए, यही सब जो है, है, ठीक है ना। स्टार्टिंग कब से हो रहा है दोस्तों, 10 तारीख से, यानी कि 10 सितंबर से इसकी स्टार्टिंग है और 30 सितंबर इसका जो है दोस्तों लास्ट डेट है, ठीक है ना। आगे आते हैं, ध्यान से समझिएगा। जैसे मैंने ऊपर लिखा था सैलरी जो है दोस्तों नब्बे हज़ार, तो देख सकते हैं स्टेट मिशन मैनेजर दस वैकेंसी, सैलरी नब्बे हज़ार, ठीक है ना। मिशन मैनेजर चौदह है वैकेंसी, साठ हज़ार। और यहाँ पे फाइनेंस एंड प्रोक्योरमेंट ऑफिसर नब्बे हज़ार एक पोस्ट के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे सैलरी अच्छी खासी है। और इस पोस्ट के लिए आपकी क्या एलिजिबिलिटी है दोस्तों, आप पीडीएफ में आपको मिल जाएगा, तो प्लीज़ आप सभी पीडीएफ जरूर पढ़े, ठीक है ना। और पीडीएफ पढ़ने के बाद ही फॉर्म को फिलअप करिए। और आप सभी लोग देख सकते हैं तीस पोस्ट इसके लिए है, तो सबके लिए कितनी पोस्ट है, क्या सैलरी आप सभी के सामने मैं शो कर रहा हूँ, ठीक है दोस्तों, आप सभी के सामने मैं शो कर रहा हूँ, ध्यान से आप लोग देख लीजिए। शुरू में मैंने बताया था, थंबनेल में लिखा था नब्बे हज़ार, तो देख रहे होंगे नब्बे हज़ार के लिए भी है, ठीक है ना। यहाँ पे है पीए कम स्टेनो के लिए दो पद सत्ताईस हज़ार, ये सब चीज़ें हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए, अगर आप स्टेशन मिशन मैनेजर या मिशन मैनेजर पर भरना चाहते हैं तो आपको पीजी डिग्री चाहिए या डिप्लोमा या बीई या बीटेक, ध्यान से समझ लीजिएगा और नोटिफिकेशन में जाके अच्छे से इसको पढ़िएगा, ठीक है दोस्तों। फाइनेंस एंड प्रोक्योरमेंट ऑफिसर के लिए ये है, ठीक है ना। और उसके बाद बात करेंगे डिस्ट्रिक्ट मिशन मैनेजर के लिए आपके लिए पोस्ट ग्रेजुएशन या डिप्लोमा है, ठीक है ना, इस तरीके से आपके लिए। और यहाँ दोस्तों किसी किसी पोस्ट के लिए दोस्तों ओनली ग्रेजुएशन है, किसी किसी पोस्ट के लिए ओनली ग्रेजुएशन है, तो वो भी, वो भी फॉर्म आप फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे कम से कम इक्कीस साल और अधिकतम पैंतालीस साल होना चाहिए, ठीक है ना। और रिटायर्ड ऑफिसर के लिए सिक्सटी थ्री ईयर होना चाहिए। अब यहाँ पे सिलेक्शन कैसे होगा, सिलेक्शन दोस्तों percentage of marks obtained in the qualifying examination, यानी कि आपने जो एग्जाम क्वालिफाई किया इससे पहले उसके परसेंटेज के आधार पर दोस्तों क्या होने वाला है, सिलेक्शन आप सभी का होने वाला है। दोस्तों ये देख लीजिए, आप सभी लोग पीडीएफ देख लीजिए, यहाँ पर पीडीएफ आप सभी के सामने शो होता हुआ, पीडीएफ आप सभी के सामने दोस्तों एक सेकेंड का थोड़ा सा वेट करिए, ओपन करें थोड़ा सा। देखिए यहाँ पे दोस्तों ये पीस का पीडीएफ है, ठीक है ना। इसका क्या दोस्तों, ये इसका पीडीएफ है, टोटली चीज़ें इसकी पीडीएफ है। दोस्तों अगर आप जो है इस पीडीएफ को दोस्तों आप सभी लोग डिटेल में पढ़ लीजिएगा और उसके बाद ही दोस्तों फॉर्म को फिलअप करिएगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ पीडीएफ जरूर पढ़ें और उसके बाद ही फॉर्म को फिलअप करें, ठीक है ना। यहाँ देख लीजिए किस तरीके से यहाँ पे है वेटेज परसेंटेज का दस परसेंट, तीस परसेंट पर्सनल इंटरव्यू का, फिर टोटल चीज़ यहाँ पे दे रखी है, ठीक है ना। पूरा समझ लीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पे आप सभी लोग देख लीजिए, पूरा समझ के उसके बाद फॉर्म को फिलअप करिएगा, ठीक है ना। और फॉर्म को फिलअप करने के बाद यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, आप लोग बाद में मुझे गलती मत दीजिएगा। मैं यहाँ पे पीडीएफ आपको पढ़ा दे रहा हूँ कि क्या क्या यहाँ पे नॉलेज है। कहीं कहीं जो है दोस्तों ना वर्किंग एक्सपीरियंस भी मांगा हुआ है, तो आप सभी लोग टोटली चीज़ों को समझ लीजिए, ठीक है ना। बाद में मुझे कुछ मत कहिएगा।
तो टोटल देख लीजिए और जो भी चीज़ें हैं क्लियर कर लीजिए, एक बार पीडीएफ जो है पढ़ लीजिएगा, फिर फॉर्म को क्या करिएगा, फिल करिएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, पीडीएफ जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर मैं प्रयास कर रहा हूं कि वहीं पर दे दूँ, आप सभी लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए वीडियो को एंड करते हैं। अच्छा लगे लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए। और हाँ, अगर फॉर्म फिलअप करने में किसी को प्रॉब्लम आती है तो ज़रूर बताएं, मैं आपको एक वीडियो प्रॉपर तरीके से फॉर्म फिलअप का प्रोवाइड करा दूंगा। चलिए दोस्तों एंड करते वीडियो को अच्छा लगे लाइक और शेयर जरूर करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।